आज के वीडियो में हम बात करते हैं कि क्या चाइनीज़ फ़ोन ख़तरनाक है या ये सब बकवास है, और अगर ख़तरनाक है तो कितने ख़तरनाक हैं। जब भारत और चीन के बीच में टकराव हुआ था तो उसमें कई बातें सामने आई थी। जो चीन की कंपनियां भारत में बहुत सारे उपकरण बेचती हैं, विशेषकर दूरसंचार के उपकरण, उनसे चीन भारत के बारे में जानकारी इकट्ठा करता रहता है। एक बात ये भी आई कि जो चाइनीज ऐप हैं वो भी भारत की जानकारी चीन की सेना और उनके सरकार को देती हैं, जिससे वो हमारा नुकसान कर सकती हैं। और भारत सरकार ने कई सारी ऐप्स को बैन कर दिया था। ये भी बात आई कि चाइनीज़ कंपनीज़ जो फ़ोन बनाती हैं उसमें पुर्जे ख़राब लगाती हैं। तो कई तरह की बातें चाइनीज़ ऐप के बारे में, चाइनीज़ कंपनी के इक्विपमेंट के बारे में और बाद में चाइनीज़ मोबाइल्स के बारे में भी होने लगी। अच्छा, क्या होता है जब हम सब बातों को एक साथ उनके बारे में विश्लेषण करते हैं तो सब मिक्सअप हो जाता है। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले तो इस बात को देख लेते हैं कि क्या चाइनीज़ कंपनी भारत में जो मोबाइल फ़ोन बेचती हैं उनमें पुर्जे ख़राब लगाती हैं। देखिए, उसका उत्तर पूरी तरह ना भी नहीं है, पूरी तरह हाँ भी नहीं है। ये बात सही है कि चाइनीज़ कंपनी रिसर्च में पैसा खर्च नहीं करती। एप्पल है, सैमसंग है, इस तरह की कंपनीज रिसर्च में बहुत पैसा खर्च करती हैं और अपनी गुणवत्ता के लिए बहुत जागरूक रहती हैं। तो इससे क्या होता है, इनके खर्चे बढ़ जाते हैं। और चाइनीज़ कंपनीज़ देखती रहती हैं कि क्या रिसर्च हो रही है दुनिया भर में और उसको अपना लेती हैं। और क्योंकि इनके पास बड़े-बड़े कारखाने हैं जहां दुनिया के सारे मोबाइल्स के कल पुर्जे बनते हैं, तो फटाफट वहां से पैदा कर लेती हैं। और ये बात भी है कि कीमतें कम करने के लिए बहुत जगह ये सस्ता प्लास्टिक लगा लेती हैं, जहां धातु लगनी चाहिए वहां प्लास्टिक लगा लेती हैं, ऐसी सब चीज़ें करती हैं। तो इससे क्या होता है, फ़ोन सस्ता हो जाता है। और आजकल लोग दो तीन चार साल में तो फ़ोन बदलते ही हैं, तो अगर वो ख़राब भी हो गया तो पता नहीं लगता कि ये बनावट की खराबी की वजह से हुआ, या लोग सोचते हैं कि अब इतने में ख़राब होना ही था, अब नया आ गया है, नया ले लेते हैं। अब आते हैं मुख्य मुद्दे पर कि क्या चाइनीज़ फ़ोन किसी तरह नुकसान कर सकते हैं। देखिए, इसको भी तीन हिस्सों में बांट लेते हैं। एक तो आर्थिक नुकसान पूरे देश के लिए, दूसरा सुरक्षा के हिसाब से क्या ये देश के लिए ख़तरनाक होते हैं, और तीसरा आम आदमी के लिए, आपके हमारे लिए भी क्या ये नुकसानदायक होते हैं। पहली बात है कि ये देश को आर्थिक नुकसान कैसे पहुंचा सकते हैं। देखिए, चाइनीज़ कंपनीज पूरी दुनिया में छाई हुई हैं। आज दस में से छः फ़ोन चाइना के बिकते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे यूरोप हो, चाहे इंडिया हो। तो ऐसे में इससे मुक्ति तो है नहीं। और ये भी होता है कि जैसे अगर दस हज़ार रुपये का इन्होंने फ़ोन बेचा तो उसमें आठ हज़ार रुपये तो भारत में ही रह जाते हैं। इतना तामझाम इनको करना पड़ता है, लोग रखने पड़ते हैं, कोई डिलीवरी वाला है, दुकान खोलनी है, विज्ञापन देना है, लेकिन जितना भी इनका मार्जिन बनता है वो भी बहुत हो जाता है, क्योंकि करोड़ों फ़ोन बेचते हैं और अरबों रुपया चीन जाता है और ऐसे देश में जाता है जो उस पैसे को हमारे देश के खिलाफ भी उसका उपयोग करती है। लेकिन जो ये आर्थिक नुकसान है ये और तरह के नुकसान से काफ़ी कम है।
अब देखते हैं देश की सुरक्षा से कैसे खिलवाड़ करते हैं ये, और इसकी कुछ चीज़ें तो आपके हमारे सुरक्षा से भी जुड़ी हुई हैं। चीन की कंपनियों पर भरोसा करना बड़ा मुश्किल है। दुनिया भर में इन्होंने ऐसे ऐसे काम किए हैं। अमेरिका में जांच से पता लगा कि वहाँ के लोगों की खुफियागिरी करते हैं। ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के कई देशों में ऐसा पाया गया। हाल में लिथुआनिया, जो कि एक यूरोप का देश है, वहाँ के रक्षा मंत्रालय ने तो अपने देशवासियों से कह दिया कि देखिए नया फ़ोन तो बिल्कुल मत खरीदिए चाइनीज़, अगर आपके पास पुराना फ़ोन है तो उसको फेंक दीजिए। अब उनके चाइना से संबंध ठीक नहीं है, ये एक बात हो सकती है, लेकिन मुख्य कारण ये है कि जब उन्होंने कुछ फ़ोनों की जांच की तो पाया कि ये तो बहुत ही गड़बड़ कर रहे हैं। एक बहुत प्रसिद्ध कंपनी है श्योमी, उसके फ़ोन के बारे में तो ये पाया गया कि वो चुपचाप यूज़र का डाटा उनके सिंगापुर में सर्वर हैं, बड़े कंप्यूटर हैं, वहाँ भेज देती है और वहाँ उनका एनालिसिस होता है। फिर दूसरा एक बहुत बड़ी कंपनी है इनकी हुआवी, उसके फ़ोनों में ये पाया गया कि वो डाटा तो बाहर नहीं भेजते, लेकिन यूज़र को ऐसी ऐप डालने को कहते हैं जो बहुत नुकसान कर सकती हैं। ये कंपनियां कई हथकंडे अपनाती हैं, एक नहीं। जैसे चाइनीज़ फ़ोन्स में कुछ ऐसे ऐप पहले से लगे होते हैं जिनको आप हटा ही नहीं सकते। कुछ ऐसे ऐप होते हैं जो स्टैंडर्ड ऐप नहीं होते, और कुछ कंपनियां जैसे गूगल प्ले स्टोर होता है या ऐप स्टोर होता है एप्पल का, उसके बदले अपना एक ऐप स्टोर उसमें बना देती हैं और उसकी ऐप्स नंबर दो की ऐप्स होती हैं। उनके जो ब्राउज़र होते हैं उनमें जो सर्च अगर आप करिए तो उसके रिजल्ट ऐसे होते हैं जो कि चीन की सरकार और वहाँ की सेना को ठीक लगते हैं। कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं वो ऐसी परमिशन मांगती हैं आपसे इंस्टॉल करते समय जिनकी ज़रूरत ही नहीं होती। अब आपने एक फ़ोटो को सुंदर बनाने वाला ऐप डाला तो कहता है आप उनको परमिशन दीजिए कि आपकी कॉल का डाटा भी हमारे पास आ जाए, आपका एसएमएस का डाटा भी आ जाए। और क्योंकि आपको उस समय वो ऐप अच्छी लगती है, आप उसको कहते हैं हाँ हाँ तो सब कर ले, और वो डाटा आपका लेता रहता है। कई बार जब इनकी कंपनियां पकड़ी गई तो उन्होंने ये बहाना लगा दिया, नहीं हमारे पुराने फ़ोनों में कुछ कमजोरी थी, अब तो हमने सब ठीक कर दिया। अभी भारत सरकार ने चीन की सारी कंपनियों को, जिनके की ऑफिस भी भारत में उन्होंने खोल दिए हैं, उनसे कहा कि भाई आप अपने हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को हमसे चेक कराओगे, उनको नोटिस दिया हुआ है। होगा क्या, वो सर्टिफिकेट लेने के लिए आपका सब पालन कर लेंगे आपकी बातों का, लेकिन बाद में जब अपडेट के नाम से या फैक्ट्री रीसेट के टाइम पे फिर से उसमें ऐसी चीज़ें डाल देंगे जिससे कि चीन की सरकार या उस चीन की सेना के पास डाटा आपका पहुंच जाए। अच्छा, अब आप कहेंगे कि हम कोई गलत काम करते नहीं, हम तो अपना फ़ोन का उपयोग करते हैं, अब हमारा डाटा कोई ले भी ले तो क्या कर लेगा, ना उससे देश का कुछ नुकसान होना ना हमारा नुकसान होना। लेकिन ऐसा नहीं होता। दुनिया में जो ये इंटेलिजेंस एजेंसी होती है, खुफिया तंत्र होता है, ये बहुत ही शातिर होता है। ये कहाँ से क्या निकाल लेता आपको नहीं पता। हम आपको एक उदाहरण देते हैं। अखबार में आया था, कुछ टाइम हो गया है, हमारे ही देश में एक खुफिया एजेंसी ने क्या किया कि यही इस तरह का डाटा ले लेके उसको लगा कि यहाँ के कुछ लोगों को पकड़ा जाए। एक शहर का डाटा उन्होंने खंगालना शुरू किया। उसमें उन्होंने पाया कि बहुत सारे युवक शाम के समय एक दुकान में जाते हैं, खरीदते कुछ नहीं है, तो उनको पता लग गया कि यहाँ से ड्रग सप्लाई होती है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, उनके पास फ़ोन नंबर तो सब आ गए, तो उन्होंने फेसबुक में प्रोफाइल बनाई, वैसी बनाई जो कि उसी शहर के लोगों की हो सकती थी, और खूब सारी प्रोफाइल बनाई, ग्रुप बनाए, उसमें धीरे धीरे इन सब लोगों को डाल दिया। अभी ग्रुप वालों को तो लगा कि भाई ये सब तो अपने यहीं के हैं और सब पहचान वाले ही नज़र आते हैं, तो धीरे धीरे भरोसा बढ़ गया, तो पूरा एक ड्रग का तंत्र वहाँ बैठा दिया। इसी तरह चाहे तस्करी हो, चाहे टेररिज्म आतंकवाद हो, चाहे देश की खुफिया जानकारी लेनी हो, ये कुछ भी काम कर सकते हैं, यहाँ तक कि गरीब और ऐसे लोगों से जिनका कि देश की सुरक्षा वगैरह से कुछ लेना देना नहीं, और कभी-कभी तो ब्लैकमेल कर सकते हैं। इन बातों से अगर आपको ये लग रहा है कि हम आपको डरा रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है, और हम कोई चीन से हमारी कोई दुश्मनी भी नहीं है। और अगर आपको चीन का मोबाइल सस्ता मिल रहा है और थोड़ा बहुत उसमें कमजोरी भी है, तो आप कहते हैं हमारे कुछ साल चल जाएगा, अभी तो बहुत सस्ता मिल रहा है, तो हम आपको कैसे मना करें। लेकिन अगर आपने चीन का मोबाइल लिया है तो कुछ चीज़ों का तो ध्यान ज़रूर रखिए। नंबर एक, सेकेंड हैंड मोबाइल मत लीजिए। अगर आपके ही किसी दोस्त वगैरह का है तो बात अलग है, नहीं तो दूसरे ने क्या करके उसमें आपको दिया है कुछ नहीं भरोसा। दूसरा, उसमें जो प्रीलोडेड ऐप्स हैं, पहले से जो ऐप डाली हुई है, उनमें केवल जो काम की ऐप है उनको छोड़ के बाकी का उपयोग मत करिए, उनको फोर्स स्टॉप कर दीजिए और उनका उपयोग मत करिए। तीसरा, जब आपने नई ऐप लगानी हो तो गूगल प्ले स्टोर में जाइए, वहाँ से ऐप लीजिए। चौथा, अगर आपके फ़ोन में कोई अचानक इंटरनेशनल कॉल आती है, कुछ एसएमएस आती है, मिस्ड कॉल आती है और इस तरह की हरकतें बहुत ज़्यादा होती हैं, तो और ज़्यादा सावधान हो जाइए, फ़ोन को खंगाल लीजिए। इसमें जो इनबिल्ट ब्राउज़र हो उसके बदले जो और ब्राउज़र हैं, जैसे गूगल है, फायरफॉक्स, इस तरह के ब्राउज़र हैं, उनका उपयोग करिए। अगर आप किसी संवेदनशील जगह में काम करते हैं तो और चौकस हो जाइए, चाइनीज़ मोबाइल फ़ोन मत खरीदिए। एक चीज़ करके देख लीजिए, इससे पता लग जाएगा कि ब्राउज़र आपका आपकी कितनी निगरानी रख रहा है। कुछ ऐसे शब्द इसमें टाइप करिए सर्च करने के लिए जो चीन के विरुद्ध जाते हैं, जैसे तिब्बत में विद्रोह, उइघुर मुस्लिम, दलाई लामा। अब इन्हीं शब्दों को किसी और ब्राउज़र में, किसी ऐसे फ़ोन में जो चाइनीज़ फ़ोन नहीं है, वहाँ सर्च करिए। अगर आपके चाइनीज़ मोबाइल फ़ोन में चीन के विरुद्ध जो सर्च रिजल्ट है उनको छिपाया जा रहा है, दबाया जा रहा है, तो आप समझ लीजिए कि दाल में कुछ काला है। देखिए, हम ये नहीं कहते कि सारी कंपनियां दूध की धुली हैं, केवल चीन की कंपनियां, उन पर आप शक करिए। फेसबुक तो ऐसी कंपनी है जो बहुत ही ख़राब पाई गई है इस मामले में, वो सारे यूज़र्स का डाटा लेके वो बेचती रही है, और अब जब दुनिया भर में उसके ऊपर कोर्ट केस हुए और फाइन लगे तो अब कहती है नहीं अब नहीं करेंगे।
लेकिन एक दोनों में अंतर है। जो फेसबुक जैसी कंपनी है, ये पैसा बनाना चाहती है आपके डाटा से, लेकिन चीन की कंपनियां तो सीधे सीधे डाटा को चीन की सरकार और चीन की सेना को देना चाहती हैं। और चीन की सरकार का ऐसा वहाँ इनके ऊपर शिकंजा है कि वो चाह के भी उनसे नहीं बच सकते। और चीन जो कि भारत से दुश्मनी करता है और भारत से जो दुश्मनी करने वाला देश है पाकिस्तान, उसका लंगोटिया यार है। तो आप कैसे आशा करेंगे कि ये लोग भारत को नुकसान पहुंचाने के लिए इनसे जो बन पड़ेगा वो नहीं करेंगे। तो इसलिए सावधान होने की ज़रूरत है। ये भी हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि कोई मनगढ़ंत बातों पे हम नहीं जा रहे हैं, ये तथ्यों पर आधारित हैं हमने जो बातें कही हैं। और हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक भी दे रहे हैं, आप उनमें जाके भी चेक कर सकते हैं कि जो हमने बातें कही हैं वो कितनी सही है या गलत है। चीन का खुफिया तंत्र तो लगा होता है कि कोई उनके विरुद्ध दुनिया भर में कोई चीज़ नहीं कही जा रही हो, तो हो सकता है ये जो वीडियो है इसमें बहुत सारे डिसलाइक इसको मिल जाए, जिससे कि यूट्यूब इसको दिखाना ही बंद कर दे। वीडियो आपको लगातार मिलते रहें, इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए ना, जो ये गोला बना हुआ है बाबा वाला, इससे पहले कि ये चला जाए इसको दबा दीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा।